Good morning future officers, I welcome to all of you to iTube classes. दोस्तों आज है September 15, वेंसडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं the Indian Express के न्यूज़पेपर की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। चलिए ज़्यादा डिले नहीं करती हैं, सीधा शुरुआत करते हैं। पहला पेज आपके सामने है। पहले पेज पे जो पहली न्यूज़ है वो आपके लिए यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि इस तरह के पॉलिटिकल न्यूज़, पॉलिटिकल कैंपेन्स आपके लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, तो इसको आप छोड़ सकते हो। पहली जो न्यूज़ हम लोग करने वाले हैं वो आने वाली है some Pak interest in conflict with the US will consider ties. ऐसा किसने बोला है? ब्लिंकन ने बोला है भैया। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये इंडिया के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाती है। हम सभी को पता है कि हिस्टोरिकली यूएसए और पाकिस्तान के रिलेशनशिप अच्छे रहे हैं, क्योंकि India was closer to Russia, है ना, USSR, and Pakistan was closer to America. और अमेरिका का जो है बहुत बड़ा अलाई है Pakistan when it comes to Middle East. तो मिडल ईस्ट में अफगानिस्तान के मामले में भी यूएसए और अमेरिका के रिलेशन बहुत अच्छे रहे हैं। अभी सभी को पता है कि अमेरिका से तालिबान वहां पे आ गया है अफगानिस्तान के अंदर और अमेरिका अफगानिस्तान से वो बाहर चला गया है। उस केस में अभी पाकिस्तान का रोल जो है अफगानिस्तान के अंदर वो अमेरिका थोड़ा डाउटफुल नजर से देख रहा है, क्योंकि तालिबान के अंदर कुछ ऐसे फैक्शंस हैं जैसे स्पेशली हक्कानी। हक्कानी जो ग्रुप है ना तालिबान के अंदर, वो अमेरिका का दुश्मन नंबर वन है आज के समय में। और हक्कानी के अंदर डायरेक्टली आईएसआई जो है पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी है उसके डायरेक्ट रिलेशनशिप हैं। इसीलिए अमेरिका ने कहा है कि समय आ गया है जब हम पाकिस्तान के साथ अपनी इक्वेशन को, अपने रिश्ते को एक नए तरीके से देखेंगे, ऐसा कुछ कहा है अमेरिका ने। ठीक है, इसका इम्प्लीकेशन होगा डेफिनेटली, क्योंकि बहुत सालों से अमेरिका जो है वो पाकिस्तान को अलग बहुत तरह से डिफेंस में समझ लो या आप इकोनॉमी हेल्प देता रहा है। तो डेफिनेटली ट्रंप ने भी बोला था पाकिस्तान के बारे में कि हम लोग पाकिस्तान में इतना सारा रुपया देते हैं, लेकिन अल्टीमेटली वो जो पैसा है या जो हथियार हैं वो टेररिस्ट के हाथों में चले जाते हैं। तो पाकिस्तान का जैसे जैसे इंडिया और अमेरिका का रिलेशनशिप बढ़ रहा है, पाकिस्तान का और अमेरिका का रिलेशनशिप खराब होता जा रहा है। तो ये सच्चाई है। चलिए अगली जो न्यूज आती है वो आती है expect India to announce more goals ahead of COP 26। यार ये कोप 26 क्या है? कोप 26 की फुल फॉर्म होती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26। अब ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी क्या है? कॉन्फ्रेंस का मतलब होता है मीटिंग। मीटिंग मतलब जहां पे ग्रुप ऑफ पर्सन या ग्रुप ऑफ पार्टिसिपेंट्स आपस में आते हैं, मिलते हैं, बैठते हैं, बात करते हैं और ग्रुपिंग करते हैं, जिसे कहा जाता है कोप 26। ये हम यूज करते हैं किसके मामले में? क्लाइमेट चेंज के मामले में। क्लाइमेट चेंज को लेके जो सबसे पहली जो बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई थी वो कब हुई थी? 1992 में।
जिसे कहा जाता है अर्थ सबमिट। अर्थ सबमिट, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि अर्थ सबमिट कहाँ हुआ था, उसे कहा जाता है अर्थ सबमिट। ठीक है, याद रखना आपने कहां पे हुआ था यह मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। मैं आपको क्यों पूछ रहा हूं, क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है। ठीक है, चलो इसके रिगार्डिंग एक और क्वेश्चन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। एक टर्म होती है जिसे कहा जाता है common but differentiated responsibility, CBDR बोला जाता है। क्लाइमेट चेंज के डिस्कशन में ये जो टर्म है ना सीबीडीआर, एक्चुअली ये इंडिया ने ही प्रपोज की थी, कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये कौन से कोप के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था सबसे पहली बार? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, UPSC में आई गेस 2014 में ये पूछा जा चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे चलते चलते क्या हुआ, कोप 21 आया। हर साल इनकी मीटिंग होती है जिसे कहा जाता है कोप। कोप 1 2 3 4 5 6 हर साल मीटिंग होती है। तो कोप 21 आया, कहां पे आया? पेरिस के अंदर में आया। पेरिस में हुआ था कोप 21। इस पेरिस के अंदर हर कंट्री ने अपने अपने कुछ टारगेट बताए थे कि हम इतना टारगेट रखेंगे ग्रीन हाउस गैस को कम करने के लिए। इंडिया ने भी एक टारगेट दिया था जिसे कहा जाता है एनडीसी, मतलब आईएनडीसी कहा जाता है, इंटेंडेड नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन। आपने याद रखना है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से कि ये मैंडेटरी नहीं है, no it is not mandatory, it is voluntarily. तो हर कंट्री, चाहे वो डेवलपिंग कंट्री हो चाहे वो डेवलप्ड कंट्री हो, वो अपना टारगेट बताती है कि भैया मैं कितना टारगेट अचीव करूंगा। इंडिया का जो टारगेट है आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने कल भी करवाया था आपको सेशन में, इसे फुल स्क्रीन कर लेता हूं मैं। इंडिया का जो टारगेट है वो ये है, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। ठीक है, ये है इंडिया का टारगेट। आपको पता होना चाहिए इंडिया का टारगेट क्या है। जो ऊपर वाले जो तीन आपको नजर आ रहे हैं ये इंडिया का टारगेट है। ठीक है, नीचे वाले जो आपको नजर आ रहे हैं 100 gigawatt solar installed capacity and all that, ये हमारे आईएनडीसी का टारगेट नहीं है, ये हमारा अलग से टारगेट है। लेकिन ऊपर वाला जो आपको टारगेट नजर आ रहा है ये 33.35% GDP and all that, 2.5 से लेके 3 बिलियन टन्स ऑफ CO2, ये हमारा टारगेट है जो हम लोगों ने पेरिस के अंदर में दिया था। अब बात यहां से शुरू होती है कि दुनिया वाले कह रहे हैं कि इंडिया को अपने टारगेट को और ज़्यादा एम्बिशियस बनाना चाहिए। ऐसा कौन कह रहे हैं? अभी कह रहे हैं ये जो यूएस के स्पेशल प्रेसिडेंशियल एनवॉय हैं क्लाइमेट चेंज को लेके, मिस्टर जॉन कैरी, इनका कहना है कि जो कोप 26 कहाँ पे होगा? ग्लासगो में होगा। कोप 26 होगा ग्लासगो में। आप मुझे ये बताओगे कि जो पेरिस में हुआ था कोप 26, ये कौन से साल में हुआ था? 2014, 15, 16 और 17, ठीक है। तो यहाँ से कई सारे प्रीलिम्स के बेसिस पे क्वेश्चन मैंने आपसे पूछ लिए, क्योंकि प्रीलिम्स में एनवायरनमेंट के काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये होगा ग्लासगो के अंदर, ठीक है। ग्लासगो जो है तो ब्रिटेन की प्रेसिडेंसी में होगा ये इस बार। स्कॉटलैंड के अंदर पड़ता है ग्लासगो, एक सिटी है। तो इन्होंने कहा कि इंडिया का जो टारगेट है वो इंडिया को और ज़्यादा इसको बढ़ाना चाहिए। इंडिया का टारगेट क्या है कि four twenty, four fifty gigawatt of renewable energy sources. हमने कहा है कि 2030 तक India 450 gigawatt electricity non renewable energy sources से प्रोड्यूस करेगा। मतलब चाहे आप सोलर एनर्जी की बात कर लो, सोलर हो गया, विंड हो गया, वाटर हो गया, है ना, इनसे प्रोड्यूस करेगा। बहुत एम्बिशियस टारगेट है। अमेरिका ने कहा है कि वो इंडिया की हेल्प करेगा, चाहे वो टेक्निकल हेल्प हो, चाहे वो फाइनेंशियल हेल्प हो। इंडिया ने अभी तक अपना नेट जीरो टारगेट नहीं बताया है। चाइना ने बता दिया है कि वो 2060 तक नेट जीरो पे पहुंच जाएगा। अमेरिका ने कहा है कि वो 2050 तक पहुंच जाएगा। इंडिया ने अभी भी कुछ भी ये नहीं बताया है कि मेरा नेट जीरो क्या होगा। कुछ बच्चे जो नए होंगे हमारे प्लेटफॉर्म पे, बता देता हूं कि नेट जीरो क्या होता है। नेट जीरो का मतलब होता है ना नफा ना नुकसान, मतलब जितना CO2 मैं प्रोड्यूस करूंगा उतना ही CO2 मैं एब्जॉर्ब करूंगा। मतलब मैं जीरो, नेट जीरो का मतलब यह है कि मैं एक परसेंट भी, एक केजी भी CO2 एटमॉस्फेयर के अंदर ओवरऑल नहीं रहने दूंगा। तो जितना मैं रिलीज करूंगा उतना ही मैं एब्जॉर्ब करूंगा। एब्जॉर्ब कैसे कर सकते हैं, उसकी बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं। फॉरेस्ट के थ्रू हम लोग कर सकते हैं, फॉरेस्टेशन, कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन की बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं, वो, वो एक अलग मामला है। तो ये कैरी जो है वो इंडिया में आया है कोप 26 को लेके, तो ये न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ पे एनजीओज के रोल के बारे में भी बात की गई है। अमेरिका हमेशा से ही आ, ये बात को सपोर्ट करता है कि एनजीओ या जो सिविल सोसाइटी होती है उसको भी क्लाइमेट चेंज में लड़ने में पार्टिसिपेट करना चाहिए। लेकिन इंडिया में आपको पता ही है कि जब से बीजेपी की सरकार आई है एनजीओ के ऊपर थोड़ा सा शिकंजा कस लिया हम लोगों ने, तो इसको लेके भी इन्होंने थोड़ी बहुत आपस में बातचीत की होगी, ठीक है। तो वो थोड़ा सा यहाँ पे आपका टॉपिक हो जाता है। अगली जो न्यूज़ आती है वो कहाँ से आती है, सुप्रीम कोर्ट से आती है। और आपको पता है जब भी सुप्रीम कोर्ट से कोई न्यूज़ आती है तो मैं हमेशा ही अपनी एनालिसिस में उसको इंक्लूड करता हूँ। अभी इन्होंने क्या बोला है, देखिए आपने सुना होगा, कोई फिल्मों में देखा होगा जब वो कहा जाता है कि इसको सजा दी जाती है, कड़ी से कड़ी सजा, है ना, कड़ी से कड़ी सजा। अब कड़ी से कड़ी सजा का मतलब क्या होता है, पुरानी फिल्मों में आपने देखा होगा कि जो कैदी होते थे जिनको कड़ी से कड़ी सजा मिलती थी, जो सबसे खतरनाक वाले मुस्लिम होते थे, कन्विक्टेड होते थे, उनको क्या किया जाता था, उनको वो पत्थर तोड़ते थे। आपको याद होगा पुरानी फिल्मों में, सेवेंटीज एटीज की फिल्मों में, अमिताभ बच्चन वाली फिल्मों में आपने देखा होगा पत्थर तोड़ते थे। तो पत्थर तोड़ने को कहा जाता है कड़ी से कड़ी सजा, और इंग्लिश में अगर इसको बोलो तो इसे कहा जाता है रिगरस इंप्रिजनमेंट। लाइफ इंप्रिजनमेंट मतलब जिसको आजीवन कारावास की सजा हो चुकी है, life imprisonment sentence means rigorous imprisonment, apex court ने ऐसा कहा है।
Getting this point? 1983 में एक जजमेंट आया था Naib Singh versus state of Punjab. उस केस में हाई कोर्ट ने यह कहा था कि अगर किसी को लाइफ इंप्रिजनमेंट मिलती है तो इसका मतलब यह है कि उसको रिगरस इंप्रिजनमेंट मिलेगा, मतलब उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। अब इसके अगेंस्ट में एक और पिटीशन फाइल की गई थी, उस पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर किसी को लाइफ इंप्रिजनमेंट मिलती है इसका मतलब वो रिगरस इंप्रिजनमेंट होगा। आजकल तो देखिए पत्थर नहीं तोड़े जाते हैं, पहले पत्थर तोड़े जाते थे। आजकल रिगरस इंप्रिजनमेंट का मतलब होता है सम वर्क टू डू, मतलब जेल में खाली बैठ के टीवी नहीं देख सकते हो, तो you need to do some work, ये मतलब होता है रिगरस इंप्रिजनमेंट का। जैसे आप वहां पे कोई टोकरी बना सकते हो, कोई एनवेलप बना सकते हो, मोमबत्ती बना सकते हो, आप लाइब्रेरी का इंचार्ज हो सकते हो, इसको भी आजकल रिगरस इंप्रिजनमेंट की श्रेणी में रखा गया है। कुछ ना कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटी आप करते हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है अगर किसी को लाइफ इंप्रिजनमेंट मिलता है उसका मतलब यही है कि आपको रिगरस इंप्रिजनमेंट मिलेगा। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। रिगरस इंप्रिजनमेंट का मतलब आजकल वो नहीं होता कि चक्की पीसिंग एंड पीसिंग जैसा वो धर्मेंद्र बोलते हैं। आजकल चक्की वक्की नहीं पीसी जाती है भैया, मॉडर्न जमाना है ना। आजकल पत्थर तोड़े जाते हैं, पत्थर है ही नहीं, कहाँ से तोड़ोगे। तो रिगरस इंप्रिजनमेंट का थोड़ा सा definition over a period of time change हो गया है। ये जो आर्टिकल है वो रिकमेंडेड है, अगर आपके पास समय है तो आप इसको पढ़ सकते हो, क्योंकि इंडिया और अमेरिका के जो सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव को लेके इसके बारे में बताया गया है कि इंडिया और रिलेशन के यूएसए के रिलेशनशिप के बारे में। तो India US relationship GS paper two से आप इसको कवर कर सकते हो। स्पेशली यहाँ पे फोकस किया गया है सिक्योरिटी के, के एरिया में। ठीक है, तो अगर आपके पास समय है तो पढ़ सकते हो। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसमें फैक्चुअल भी होगी जो आपके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से कैरी कर सकते हो और अपने नोट्स में भी लिख सकते हो। जैसे कुछ इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है हमारी, जैसे सी सी टी एन एस है, नेट ग्रिड है, एन टी आर ओ है, ये आपको सब जी एस पेपर थ्री में पढ़ना पड़ता है इंटरनल सिक्योरिटी वाले पर्सपेक्टिव से। तो ये चीज़ें आप यहाँ से पढ़ सकते हो। इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर पे जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, है ना, उसके बाद फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है जिसने ग्रे लिस्ट के अंदर रखा हुआ है पाकिस्तान को। इंडिया के जो कुछ लॉज हैं जैसे यूनाइट यूएपीए एक्ट है हमारा, है ना, पीएमएलए मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट है, इसके बारे में भी आप पढ़ सकते हो। और इसी के रिगार्डिंग जो यूएसए के अंदर जो लॉज हैं उसके बारे में भी बताया गया है। लश्कर तैयबा के साथ हमारी डीलिंग कैसी है, यूनाइटेड नेशन में जो हम लोगों ने जो लिस्ट दी हुई है, जो रेजोल्यूशन वगैरह है उसके बारे में भी बात किया गया है, रो के बारे में भी बात किया गया है। तो अगर आपको सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से जीएस पेपर थ्री से पढ़ना है, इंटरनल सिक्योरिटी से, तो ये आर्टिकल आपके लिए रिकमेंडेड है। काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल है, इसलिए इसको ज़्यादा मैं नहीं करवाऊंगा, अदरवाइज टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
आज का जो मैं बोलूं, आज का नहीं, इवन अगर मैं आपको ये बोलूं कि पिछले 20 टू 25 डेज में अगर इंडियन एक्सप्रेस में कोई सबसे बड़ी आर्टिकल आया है तो वो ये है इकोनॉमी वाले सेक्शन से। बाकी तो आते ही रहते हैं। इकोनॉमी वाले सेक्शन से इतना इंपॉर्टेंट है ये आर्टिकल जो आज दिया है, पढ़ के मजा आ गया, क्योंकि यहां से एग्जाम से क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं बारंबार। किसके रिगार्डिंग है ये बात करता है GDP ग्रोथ के बारे में। GDP ग्रोथ के बारे में पहले तो आपको क्वेश्चन मैं पूछता हूं, आप मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में कि सबसे पहले आप मुझे बताइए कि GDP कौन कैलकुलेट करता है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है इंडिया के अंदर, इंस्टीट्यूशन ऐसा है जो GDP के आंकड़े इशू करता है। एक तो आप मुझे वो बताओगे, दूसरा मुझे ये बताओगे कि जो GDP कैलकुलेट करने का जो बेस ईयर है वो क्या है, क्योंकि रिसेंटली हम लोगों ने बेस ईयर चेंज किया था, तो आप मुझे वो बेस ईयर भी बताओगे। चलिए ये दो क्वेश्चन तो आपको मुझे बताने ही बताने हैं। उसके अलावा GDP जो दोस्तों है ना, GDP देखिए ये जो है इसको मैं यहाँ से ले लेता हूँ, हम्म, चलो यहीं से ले लेते हैं, कोई बात नहीं। GDP कैलकुलेट करने के तीन मेथड होते हैं। एक होता है हमारे पास इनकम मेथड, एक होता है हमारे पास एक्सपेंडिचर मेथड, और तीसरे को आप कह सकते हो जिसे हम बोलते हैं GVA, gross value addition method. ठीक है, तीन मेथड हमारे पास होते हैं, मतलब प्रोडक्शन मेथड भी इसको आप कह सकते हो। ठीक है, प्रोडक्शन मेथड तीनों से GDP कैलकुलेट की जा सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीनों के डेटा ऑलमोस्ट इक्वल ही आते हैं, लेकिन जो सबसे इफेक्टिव होता है इसमें वो होता है एक्सपेंडिचर मेथड। देखिए जितनी लोगों की इनकम होती है उतना ही वो एक्सपेंडिचर करते हैं, तो इक्वली आना चाहिए। इस एक्सपेंडिचर के अंदर कई सारी चीजें होती हैं। पहला होता है इसके अंदर कि जो हाउस होल्ड, जो पर्सनल एक्सपेंडिचर होता है, पर्सनल जो कंजप्शन होती है ना आपका, उसको बोलते हैं पर्सनल एक्सपेंडिचर। आप, आप कपड़े खरीदते हो, फ्रिज खरीदते हो, टीवी खरीदते हो, जूस पीते हो, वो सारा आपका पर्सनल एक्सपेंडिचर है, ये इसके अंदर कैलकुलेट किया जाता है। दूसरी जो चीज इसमें कैलकुलेट की जाती है वो होती है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट बाय जो बिजनेसमैन होते हैं टाटा बिरला अंबानी, ठीक है, वो जितनी भी इन्वेस्टमेंट करते हैं अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, वो भी हम एक्सपेंडिचर के अंदर ही इंक्लूड करते हैं। तीसरी जो इसमें चीज होती है उसको कहा जाता है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर जैसे जो गवर्नमेंट जो है वो पोर्ट्स बनाती है, ब्रिज बनाती है, स्कूल्स बनाती है, रोड्स बनाती है, उस पर जितना खर्चा होता है वो सारे का सारा हम लोग इसमें इंक्लूड करते हैं। उसके अलावा हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो गया, उसको मैं यहाँ पे कंसिडर नहीं करूंगा। तो ये तीन चीजें ऐसी हैं जिससे मिलके हमारी GDP काउंट होती है। पर्सनल एक्सपेंडिचर जो कंज्यूमर होते हैं, इन्वेस्टमेंट जो टाटा बिरला अंबानी इन्वेस्टमेंट करते हैं बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, कुछ प्रोडक्शन करने के लिए, और government expenditure. Are you getting this point? अब यहां पे आप एक चीज देखिए कि ऊपर वाली दोनों के बीच में डायरेक्ट रिलेशनशिप है।
जितना ज़्यादा लोग डिमांड करेंगे उतना ही ज़्यादा मतलब एक्सपेंडिचर भी करेंगे, सीधी सी बात है, ये तो डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है। और ये जो इन्वेस्टमेंट होती है ये सप्लाई के ऊपर डिपेंड करता है। जितना लोग डिमांड करेंगे उतना ही तो टाटा बिरला अंबानी आपको सपोर्ट सप्लाई करेंगे। अगर आप डिमांड ही नहीं करोगे किसी चीज़ की तो वो प्रोडक्शन भी नहीं करेंगे, प्रोडक्शन नहीं करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं होगा तो लोगों की परचेजिंग पावर कम हो जाएगी। आप इस रिलेशन को समझिए, लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड करेंगे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंडिचर करेंगे, उतना ही हमारी कंट्री में प्रोडक्शन होगा, उतनी ही हमारी GDP ग्रोथ होती है। तो आपकी जो डिमांड होती है ना दोस्तों, वो हमारे GDP से डायरेक्ट रिलेशन होता है। फॉरेन कंट्रीज में क्या होता है, लोग जितना कमाते हैं उतना ही खर्च करते हैं, और क्योंकि वो खर्च करते हैं इसलिए वहां पे प्रोडक्शन भी ज़्यादा होता है, प्रोडक्शन ज़्यादा होता है इसलिए वहां पे एम्प्लॉयमेंट भी इतनी हाई होती है। India में एक ट्रेंड है कि India में लोग जो हैं कम से कम डिमांड करना शुरू कर दिया है। तो भैया जब इकोनॉमी में डिमांड ही नहीं होगी तो क्या इकोनॉमी में कुछ प्रोड्यूस होगा? अब बिना डिमांड के थोड़ी टाटा बिरला अंबानी खाम खा प्रोड्यूस करेंगे। पहले डिमांड होगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, GDP ग्रोथ होगा। इसी के बारे में ये आर्टिकल है। अगर आपके बेसिक का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो हम इस आर्टिकल को अच्छे से समझ सकते हैं। जो पर्सनल कंजप्शन है उसे कहा जाता है प्राइवेट फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर, मतलब जो हाउस होल्ड होते हैं, आपके जैसे मेरे जैसे लोग होते हैं, वो सब लोग, ठीक है, वो सब लोग, उसको देखा जाता है। एक होता है हमारे पास ग्रोस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, मतलब जो गवर्नमेंट खर्चा करती है। एक हमारे पास इन्वेस्टमेंट होता है जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब हमारे GDP को आप देखिए, तोड़ के देखिए इसको, हमारी जो नेशनल GDP होती है ना, इसका 55 टू 56% सिर्फ और सिर्फ आपके एक्सपेंडिचर के ऊपर डिपेंड करता है। तो यह सबसे बिगेस्ट है। 33% या 32 के लगभग जो परसेंटेज है वो आपका इन्वेस्टमेंट कैलकुलेट करता है। तो आप एक चीज देखिए, 80 टू 90% के लगभग, मतलब 88 टू 89% तो आपका सिर्फ दो ही फैक्टर हो गया। तो ऊपर वाली ये दोनों चीजें आप ये समझो, तो चलो मैं इसको 55% मान लेता हूं। 55% आपका एक्सपेंडिचर और 35% आपका इन्वेस्टमेंट, ये दो चीजें आपके GDP का पार्ट होती हैं। भैया 90% तो आपका ये दो ही फैक्टर हो गए, ये बचा हुआ बाकी बेचारा 10-12%। इसका मतलब हमारी जो GDP का जो डिसाइडिंग फैक्टर होता है वो होता है डिमांड। उसके बाद जो डिसाइडिंग फैक्टर होता है वो होता है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट। तीसरे नंबर पे आता है गवर्नमेंट के खर्चे।
इसीलिए अगर आपको GDP ग्रोथ करनी है तो आपको डिमांड बढ़ानी पड़ेगी, आपको पर्सनल एक्सपेंडिचर बढ़ाना पड़ेगा। पर्सनल एक्सपेंडिचर बढ़ेगा तो इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो GDP की ग्रोथ होगा। इस पूरे आर्टिकल का यही निचोड़ है। इसका मतलब सरकार को अगर प्रोडक्शन को बूस्ट करना है तो पहले लोगों की परचेजिंग पावर को बढ़ाना पड़ेगा। ये पूरा का पूरा मामला यहाँ पे है। अगर आप पिछले कुछ सालों के चार्ट देखो, देखिए ये ग्राफ पढ़ना बहुत जरूरी होता है। अगर आप इसको देखो तो ये फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी जीरो फाइव और इलेवन मतलब 2005 और 2011 के बीच में India में जो डिमांड थी वो 8.2% थी। 2017 से लेके 2022 तक India में जो डिमांड है वो सिर्फ और सिर्फ 3.7% है। 2012 से लेके 2021 तक India में जो डिमांड थी वो सिर्फ और सिर्फ 4.9% थी। तो दोस्तों ये 2005 और 2011 के बीच का जो पीरियड है ना, ये हमारी इकोनॉमी का अब तक का आफ्टर इंडिपेंडेंस गोल्डन पीरियड माना जाता है, क्योंकि इस समय हमारी डिमांड हाईएस्ट थी। हाईएस्ट डिमांड मतलब highest production, highest production means highest employment. तो India में अभी तो देखिए लॉकडाउन की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग, लॉकडाउन से पहले की भी बात कर रहे हैं, लॉकडाउन से पहले की भी हम लोग बात कर रहे हैं। 2018 में भी India की जो GDP, जो डिमांड थी वो सिर्फ और सिर्फ 3 से 4% थी। अभी तो चलो लॉकडाउन का बहाना हो गया है, उससे पहले भी हमारी डिमांड बहुत ज़्यादा कम थी। तो बात सब निकल के यही आती है, आरबीआई ने एक सर्वे किया है जिसे कहा जाता है ओबिकस सर्वे, ये आप याद रख लेना, order book invest inventories and the capacity utilisation survey. इस सर्वे ने ये पाया है कि India में जो, जो यूटिलाइजेशन है, मतलब जो फैक्ट्रीज होती हैं वो अपनी फुल कैपेसिटी से चल ही नहीं रही हैं। कैसे चलेंगी जब डिमांड ही नहीं है? आपने एक फैक्ट्री लगाई कि जिसके अंदर आप डेली 50,000 शूज बना सकते हो, डिमांड है सिर्फ 20,000 शूज की, तो भैया 50,000 शूज बना के क्या करोगे जब डिमांड ही 20 की है। तो हमारे यहाँ पे जो फैक्ट्रीज हैं, जो कंपनीज हैं, वो अपनी फुल कैपेसिटी से चल ही नहीं रही हैं, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पे GDP ग्रोथ नहीं हो रहा है। Are you getting this point? ऊपर से आ गया अभी कोविड, कोविड की वजह से जो हमारा सप्लाई चेन था वो भी डिस्टर्ब हो गया है, है ना, और इसकी वजह से inflation and all and all that. तो सबसे बड़ा मुद्दा यही निकल के आता है, India में जो वीक डिमांड है उसकी वजह से हमारी GDP ग्रोथ नहीं हो रही है। अगर आपको GDP ग्रोथ करनी है तो डिमांड आपको बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि डिमांड बढ़ेगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो आपकी GDP ग्रोथ होगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तो आपकी परचेजिंग पावर कैपेसिटी बढ़ेगी, और ये साइकिल चलता रहता है।
फॉरेन कंट्री में ये साइकिल चलता रहता है क्योंकि लोग वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा करना पसंद करते हैं। ठीक है, चलिए एडिटोरियल पेज में जो है आज ये बहुत शानदार एक एडिटोरियल यहाँ पे दिया हुआ है। इसको लिखने वाले कौन है? मिस्टर एस वाई कुरैशी। भैया इंडिया के चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं, तो इतना बड़ा आदमी जब इतना आर्टिकल लिखेगा तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। लेकिन टाइम की थोड़ी कमी है, इसलिए मैं इसको अभी नहीं करवा पाऊंगा। इवनिंग में मैं आपको इसकी एनालिसिस दूंगा, लेकिन तब तक आप इसको पढ़ लीजिए, क्योंकि इवनिंग में जब हम लोग एनालिसिस करेंगे तो इसको और अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि अभी मेरी ये क्लास है तो मुझे क्लास करने जाना है, लेकिन इसको हम लोग इवनिंग में डेफिनेटली करेंगे। ठीक है, समय है तो आप पढ़ सकते हो, ये भी आपके लिए रिकमेंडेड है, अगर आपके पास समय है तो आप इसको भी पढ़ सकते हो, आप इसको कंप्लीटली छोड़ सकते हो। And if you have time इसको भी एक बार थोड़ा सा देख लें, अगर नहीं समय है तो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भी नहीं। ठीक है, ये आप कंप्लीटली छोड़ सकते हो आर्टिकल। दुनियादारी की अगर हम लोग बात करें तो तालिबान से एक न्यूज़ है। तालिबान ने कहा है कि वो अपने मतलब वो अफगानिस्तान को किसी मिलिटेंट अटैक्स के लिए यूज़ नहीं करने देगा किसी और कंट्री के अगेंस्ट में। ऐसा वो बार बार बोलता आया है, लेकिन तालिबान की कथनी और करनी में बहुत बड़ा फर्क है, वो सबको पता है। तालिबान के अंदर समस्या ये है कि तालिबान में कुछ ऐसे लोग हैं जो यूनाइटेड नेशन की ऑलरेडी एक हिट लिस्ट में है, मतलब वो ब्लैक लिस्ट में है, उनको टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ है पहले से ही, और अभी वो वहां पे मिनिस्टर बन गए हैं, स्पेशली हक्कानी ग्रुप। हक्कानी ग्रुप के कुछ मिनिस्टर ऐसे हैं जो यूएन की ब्लैक लिस्ट में हैं, उनके साथ यूनाइटेड नेशन कैसे डिक्लेयर, कैसे उनके साथ टारगेट करेगा, कैसे उनके साथ डील करेगा, ये एक डिलेमा है जनरल असेंबली के सामने यूनाइटेड नेशन की। क्योंकि नाइनटीन नाइंटीज़ में जब तालिबान आया था उसका करेक्टर कुछ और था, अभी ऐसा लग रहा है देखने से कि तालिबान का करेक्टर थोड़ा सा चेंज हो गया है, क्योंकि नाइनटीन नाइंटीज़ में जो तालिबान है वो अलकायदा के काफ़ी क्लोज हुआ करता था, ओसामा बिन लादेन को भी उसने शेल्टर दिया था, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। खैर इंडिया के ऊपर इसका क्या रिलेशन रहेगा और क्या इंपैक्ट रहेगा वो देखने वाली बात रहेगी, क्योंकि कई सारे फैक्शन ऐसे हैं जैसे हक्कानी ग्रुप हो गया, लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद, ये इंडिया के अगेंस्ट में हैं, सबको पता है, और ये तालिबान के काफ़ी क्लोज माने जाते हैं। ठीक है, तो इंडिया भी थोड़ा सा फूंक फूंक के कदम यहाँ पे रख रहा है, देखते हैं क्या होगा फ्यूचर में। जो अगली न्यूज़ है वो आती है कहाँ से? अमेरिका से है, कोई खास हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन डेल्टा वेरिएंट ने अमेरिका में इस समय धूम मचा रखी है, स्पेशली सदर्न स्टेट्स में। जो सदर्न स्टेट हैं जैसे मिसिसिपी हो गया, मायामी हो गया, एलाबामा हो गया, उस तरह के जो सदर्न स्टेट्स हैं। नदर्न स्टेट में हालत इतनी बुरी नहीं है। अब आप क्वेश्चन बोलोगे ऐसा क्यों? क्योंकि अमेरिका में जो वैक्सीन हेजिटेंसी है, मतलब जो वैक्सीन लोग नहीं लगवाते हैं, वो सदर्न स्टेट्स में काफ़ी ज़्यादा है।
और अभी वहाँ पे एक रिसर्च की गई है by Centre of Disease Control and Prevention, उसने कहा है कि जो अनवैक्सीनेटेड अमेरिकन्स हैं इसके चांसेस 10 गुना ज्यादा हैं कि वो हॉस्पिटल में जाएंगे as compare to those people who are vaccinated. मतलब अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं लगवाई है और अगर आपको कोविड हो गया तो समझ लो आप हॉस्पिटल में तो जाओगे ही जाओगे, ऐसा कहा है उस सर्वे के अंदर, उस रिसर्च के अंदर। और सदर्न अमेरिका के अंदर, सदर्न जो स्टेट्स हैं अलाबामा, मिसिसिपी वगैरह, वहाँ पे लोगों ने वैक्सीन काफ़ी कम लगवाई है। वहाँ पे वैक्सीनेशन का रेट अमेरिका में सबसे कम है, क्योंकि वहाँ के लोग थोड़े से ना कंजर्वेटिव टाइप के हैं, वो वैक्सीन वगैरह लगवाना पसंद नहीं करते। ये वहाँ पे रीज़न है। इसीलिए मैं आपको भी कहता हूँ कि अगर आप एलिजिबल हो, अगर आप 18 प्लस हो तो वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। वैक्सीन लगवाने से हो सकता है कि आपको वायरस हो भी जाए बाद में, उसके भी काफ़ी कम चांसेस होते हैं वैसे, लेकिन अगर हो गया तो सीरियस सिम्टम्स नहीं आएंगे, ऐसा बहुत सारी रिसर्च में देखा गया है। अगली जो न्यूज़ आती है वो कहाँ से आती है? सीपीईसी। सीपीईसी क्या है? चाइना एक पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। उनकी अब एक मीटिंग वीटिंग होगी, वो हमारा काम नहीं है। सीपीईसी के अंदर जो टोटल इन्वेस्टमेंट है वो है 60 बिलियन डॉलर्स, जो काफ़ी ज़्यादा है। तो ये क्या करते हैं, हर साल दो साल के बाद मीटिंग करते हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है। हम सभी को पता है कि वहाँ पे कुछ अटैक्स भी किए गए थे चाइनीज़ नेशनल्स के ऊपर, जिसमें से जो है 12-13 लोग एक बार मारे गए थे, 13 लोग मारे गए थे। तो चाइना को थोड़ा सा सिक्योरिटी वाला कंसर्न है, वहाँ पे सिक्योरिटी को लेके प्रॉब्लम है चाइना को। और तो इसी बारे में थोड़ा वो डिस्कस करने वाले हैं, थोड़ा आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये आपका पहुंचता है यहाँ पे पाकिस्तान, हालांकि ये वाला जो एरिया है वो इंडिया का ही है, ठीक है। यहाँ मैप में तो जनरली वो दिखाते नहीं है। तो ये वाला अक्साई चीन वाला एरिया हो गया और ये आपका जो है पीओके, तो इंडिया का ही पार्ट है। लेकिन चलिए मैं इसको यहाँ से इरेज कर देता हूँ। तो एक चीज़ आप देखो कि ये है आपका जो आपको नज़र आता है, this is your CPEC, China Pakistan economic corridor, जो ये लाइन आपको यहाँ से नज़र आ रही है, ठीक है, ये और ये, ठीक है, ये इसका पार्ट है चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर का। चाइना के अंदर जो यहाँ पे जिंगजियांग प्रोविंस है, वहां पे एक जगह है जिसका नाम है काशगर। काशगर यहां से शुरू होता है काशगर से, और चलते चलते ये कहां तक पहुंचता है, ग्वादर पोर्ट तक पहुंचता है। 60 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट हुई है। यहां पे अगर आप देखो तो ये है आपका बलूचिस्तान। बलूचिस्तान में एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट्स हैं और बलूचिस्तान में ही चाइना के ऑफिशियल्स के ऊपर अटैक हुआ था जिसमें कई लोग मारे गए थे। तो चाइना काफ़ी कंसर्न्ड है अपने इस इन्वेस्टमेंट को लेके, हालांकि पाकिस्तान भी कंसर्न्ड है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन भैया जब आप अपने घर में सांप को पालोगे तो डेफिनेटली वो आपको ही डंक मारेगा। तो पाकिस्तान ने जो सांप पाल रखे हैं या टेररिस्ट लोग, तो डेफिनेटली ये पाकिस्तान को ही डंक मारेंगे।
जो बच्चे हमारे यहाँ पे नए हैं, हमारे प्लेटफॉर्म पे आए हैं, उनसे हम बोलना चाहेंगे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि डेली हम आपके लिए बढ़िया एनालिसिस लेके आते हैं। आप इंस्टाग्राम पे भी हम लोगों को ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम का हमारा पेज है iTube classes underscore UPSC. Telegram और व्हाट्सएप का नंबर तो खैर मैंने आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाकर हमें मैसेज करें, हम आपको लिंक भेज देंगे, आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। Telegram का ग्रुप भी लिंक वहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे हम आपको डेली न्यूज़पेपर देते हैं, डेली current affairs आपको प्रोवाइड कराते हैं, कुछ क्विजेज वगैरह भी प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। और अगर आप हमारे इस एफर्ट को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें फाइनेंशियली भी अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग सपोर्ट कर सकते हो। यहाँ पे गूगल पे, पेटीएम वगैरह सब यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए अगले आर्टिकल पे हम लोग चलते हैं। अगला आर्टिकल जो है इकोनॉमी सेक्शन से है, वो क्या कहता है, बात है GST Council की। GST कब हुआ था? GST के लिए हम लोगों ने किया था 101st Constitutional Amendment Act, याद रख लेना है, 101 Constitutional Amendment Act हम लोगों ने किया था, जिससे हम लोगों ने GST को इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में। GST एक इनडायरेक्ट टैक्स है, याद रख लेना, डायरेक्ट टैक्स नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। इसके अंदर बहुत सारे टैक्सेस को हम लोगों ने सबज्यूम कर दिया था। GST के अंदर जो है, ये जो 101st अमेंडमेंट एक्ट किया था हम लोगों ने, इससे हम लोगों ने अपने Constitution के अंदर तीन आर्टिकल्स को ऐड किया था। कौन कौन से आर्टिकल थे? 246A, 269A और 279A, तीन आर्टिकल को हम लोगों ने ऐड किया था। 246A जनरली इंट्रा स्टेट ट्रेड की बात करता है विद इन द state. 269A जनरली आपका इंटर स्टेट ट्रेड की बात करता है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, और 279 बात करता है GST Council के बारे में। तो अगर एग्जाम में पूछ लें तो 279A is related to GST council. GST council क्या होती है? GST Council सेंटर और स्टेट के ऑफिशियल्स की एक, एक ग्रुप होता है जिसमें लोग मिलते हैं, बैठते हैं और डिपेंड और डिस्कस करते हैं कि कौन से प्रोडक्ट के ऊपर टैक्स बढ़ाया जाए, कम किया जाए, किसको इंक्लूड किया जाए, किसको बाहर निकाला जाए, वो सारी की सारी बातें यहाँ पे हैं। अब जब GST को इंट्रोड्यूस किया गया था, इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, तो इसमें हम लोगों ने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को बाहर निकाला था। तो मतलब जो आपके पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं, आपका डीजल है, पेट्रोल है, एविएशन टर्बाइन फ्यूल है, they are not the part of GST. लेकिन अभी कुछ प्रपोजल आए हैं कि इनको भी GST के अंदर इंक्लूड कर दिया जाए, जिसकी जो है ये GST मीटिंग की जाएगी। हालांकि जी जो आपका डीजल पेट्रोल है, इससे सेंटर को और स्टेट को बहुत सारा रिवेन्यू होता है और सेंटर को बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है इससे GST को में पेट्रोल और डीजल को इंक्लूड करने में, लेकिन फिर भी डिमांड आ रही है, तो शायद फ्यूचर में पेट्रोल डीजल वगैरह को भी, टर्बाइन फ्यूल को GST के अंदर इंक्लूड किया जा सकता है, ऐसा एक मामला है। क्योंकि अभी सेंटर और स्टेट अलग-अलग से टैक्स लगाते हैं पेट्रोल डीजल के ऊपर, जिससे कास्केडिंग इफेक्ट हो जाता है। कास्केडिंग इफेक्ट का मतलब होता है टैक्स ऑन टैक्स, मतलब एक बार जब आपने टैक्स लगा दिया उसके ऊपर आप दोबारा टैक्स लगाते हो, तीसरी बार लगाते हो, चौथी बार लगाते हो, इसे कहा जाता है tax on tax, cascading effect.
तो कास्केडिंग इफेक्ट से इंडिया में पेट्रोल और डीजल की कीमतें इतनी ज़्यादा हो गई हैं। अगर ये GST के अंदर आ जाएगा तो शायद पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम हो जाएंगी। उसके अलावा एक और प्रपोजल है, वो प्रपोजल ये है कि जो हमारे फूड डिलीवरी ऐप्स हैं जैसे स्विगी और जोमेटो, अभी ये GST के अंदर में नहीं है। कैसे? क्योंकि ये तो प्लेटफॉर्म है। जोमेटो जिस रेस्टोरेंट से खाना मंगवाता है वो GST के अंदर में है, लेकिन जोमेटो ऐसा GST के अंदर नहीं है, तो इनको भी GST के अंदर लाने की बात चल रही है। तो GST की जो है मीटिंग अभी की जाएगी। कौन सी मीटिंग होगी? Forty fifth GST council meeting. आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि जो GST Council के जो चेयरपर्सन होते हैं भैया वो कौन होते हैं? क्या वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, क्या वो प्रेसिडेंट होते हैं, क्या वो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं या होम मिनिस्टर होते हैं? ये कमेंट सेक्शन में आप मुझे फटाफट बता दो। पीएम, प्रेसिडेंट, फाइनेंस मिनिस्टर या फिर होम मिनिस्टर। ठीक है, चलिए, तो आपका ये हो गया आपका इकोनॉमी सेक्शन। उसके अलावा इंडिया जो है बातचीत कर रहा है यूके के साथ। क्या बात कर रहा है? फ्री ट्रेड अग्रीमेंट की बात कर रहा है कि भैया हम लोग इंडिया और इंग्लैंड आपस में, ब्रिटेन आपस में मिलके फ्री ट्रेड कर सकते हैं, फ्री सर्विस एक्सचेंज कर सकते हैं। इंडिया जो स्पेशली फोकस कर रहा कर रहा है वो कर रहा है पीपल टू पीपल मूवमेंट। अगर ये एफटीए साइन हो गया तो इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा लोग ब्रिटेन के अंदर काम की तलाश में ट्रैवल कर सकते हैं, ईजी हो जाएगा उनके लिए। तो ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट अभी बातचीत चल रही है, लेट्स होप फ्यूचर में ये हो जाए। एक और करंट अफेयर के लिए न्यूज़ यहाँ पे ये है कि इंडिया और सिंगापुर का जो डिजिटल पेमेंट सिस्टम है वो आपस में लिंक होने वाले हैं। इंडिया का जो पेमेंट सिस्टम है उसे कहा जाता है यूपीआई, हम लोग सब यूपीआई करते हैं, भीम वगैरह ऐप का यूज करते हैं। सिंगापुर में जो है उसको बोला जाता है पे नाउ। तो दोनों आपस में इंटरेक्ट करेंगे, लिंक करेंगे, जिसकी वजह से जो ट्रांस जो ट्रांजैक्शंस हम लोग करते हैं सिंगापुर के साथ वो लो कॉस्ट हो जाएगी, इमीडिएट होगी, फास्ट मोमेंट पेमेंट होगी, फंड ट्रांसफर हो सकता है, और जिससे हमारे जो फाइनेंशियल रिलेशनशिप है वो भी अच्छे यहाँ पे हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आप थोड़ी सी आपको न्यूज़ पढ़ने लायक है क्योंकि कई बार वो पूछ लेता है। उसके अलावा इंडिया का जो जी जो एनपीए है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है भैया, वो इंक्रीज हो गया है डेफिनेटली, सीधी सी बात है कोविड नाइन्टीन को लेके। तो एनपीए कितना इंक्रीज हुआ है? 8.5 to 9% because of the M S S M Es, जो हमारे माइक्रो स्मॉल मीडियम इंडस्ट्रीज हैं, ये बंद हो गई हैं बहुत सारी, जिसकी वजह से अपना लोन चुका नहीं पा रही हैं। और जब आप लोन नहीं चुका पाते हो तो उसको बोलते हैं एनपीए। ठीक है, तो थोड़ा सा आप इसको भी पढ़ना है तो आप इसको पढ़ सकते हो। ठीक है, चलिए, उसके अलावा हमारे पास और यहाँ कुछ बचा नहीं है। एक एडिटोरियल सेक्शन आपका मैंने अभी छुड़वा दिया है क्योंकि अभी सब समय की कमी है हमारे पास। इवनिंग में आपको इसको मैं करवा दूंगा, लेकिन जब तक आपके पास समय है तो आप इसको भी पढ़ सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best and जय हिंद।